Hello everyone, welcome back to Vandana ki rasoi. सर्दी के मौसम में मक्की का आटा, मूली और मेथी का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसीलिए आज मैं आपके लिए लाई हूँ मक्के के आटे का बहुत ही tastyrecipe nashta, जिसे आप हर बार खाना पसंद करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो यहाँ पर मैंने मेथी ली है, मेथी की डंडियों को मैंने अलग कर दिया है और पत्ते मैंने यहाँ पर रख लिए हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनको बारीक काट लेंगे। तो अब मैं इनको काट लूँगी। तो ये देखिए, ये मेथी को मैंने काट लिया है और ऐसे ही अब मैं सारी मेथी काट लूँगी। तो यहाँ पर देखिए, मैंने सारी मेथी काट ली है, बहुत ज़्यादा बारीक मैंने नहीं काटा है इसे, आप चाहें तो इसे बहुत बारीक भी कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैंने दो मूली ली है, इनको मैंने अच्छे से पील कर लिया है और इनको वॉश कर लिया है। और वॉश करने के बाद अब हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। तो अब मैं इसे कद्दूकस करूँगी। मैं मोटे वाली साइड से ही कद्दूकस कर रही हूँ, आप चाहे तो बारीक वाली साइड से भी इसे कर सकते हैं। तो ये मूली हमारी कद्दूकस हो गई है। पानी इसका मैंने नहीं निकाला है, पानी इसमें से निकालना नहीं है, हमने इसको ऐसे ही रखना है, निचोड़ना नहीं है। तो यहाँ पर अब एक बॉल ले रही हूँ मैं, इसमें मैं डाल रही हूँ कद्दूकस की हुई मूली और अब मैं इसमें डाल रही हूँ मेथी। मेथी को मैंने अच्छे से धो लिया था और धोकर मैंने इसे एक जाली में डाल दिया था ताकि एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाए। अब मेथी डालने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप मक्की का आटा। तो एक कप मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, हरा धनिया डाल रही हूँ अब मैं इसमें, थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, अजवाइन डाल रही हूँ अब मैं इसमें, साबुत धनिया लिया है जिसको कि मैंने दो टुकड़ों में तोड़ लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल रही हूँ, चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, काली मिर्ची का पाउडर डाल देंगे हम इसमें। अब थोड़ा सा वाइट सॉल्ट डाल देंगे अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। अब मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्ची का पाउडर, थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे इसमें, धनिया पाउडर डाल रही हूँ, साथ में इसमें डाल रहे हैं गरम मसाला और साथ में इसमें डाल रही हूँ चाट मसाला। और अब इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच भरकर दही के, फ्रेश कर्ड ली है मैंने यहाँ पर, खट्टा दही नहीं लीजिएगा। और साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच भरकर ऑयल के।
इसको एक बार चम्मच से थोड़ा मिक्स करने के बाद अब इसे हाथों से मिक्स करेंगे अच्छे से, ताकि जो सारे मसाले हैं और जो मूली और मेथी में पानी है वो सारा अच्छे से निकल जाए। तो ये देखिए, अब इसको हाथों से अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। तो ये डो अभी बहुत ज़्यादा हार्ड है तो इसमें मैं डाल रही हूँ पानी। पानी डालकर आप इसको एक बार अच्छे से मिक्स कीजिएगा। तो अभी भी ये बहुत थिक है तो इसमें मैं पानी डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करें। तो ये बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी, बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी ही चाहिए हमें। तो चलिए अब हम चीला तैयार करते हैं। तो अब यहाँ पर हमने एक तवा गरम कर लिया है, इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑयल। ऑयल को अच्छे से स्प्रेड कर दें और इसे गरम कर लें अच्छे से। तो इस गरम तवे के ऊपर हम बैटर डाल देंगे। तो मैंने थोड़ा सा बैटर डाल दिया है और इसको हम अच्छे से फैला लेंगे। इसको अच्छे से फैलाएं। आप इसको जितना मोटा रखना चाहते हैं उस हिसाब से इसको फैला लें। अगर आप इसको पतला करना चाहते हैं तो आप इसको और भी पतला कर सकते हैं। तो अब हम इसकी साइड्स पर और इसके ऊपर ऑयल डाल देंगे। तो ऊपर भी डाल दें और साइड्स पर भी, ताकि ये चिपके नहीं और जब हम इसे उतारें तो ये अच्छे से और आसानी से उतर जाए। तो चलिए अब इसकी साइड टर्न कर लेते हैं। आप इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम पर पकाइएगा, क्योंकि मक्की के आटे को थोड़ा पकने में टाइम लगता है। तो आंच को बिल्कुल स्लो रखिएगा, मीडियम पर भी नहीं, बिल्कुल स्लो रखना है हमें इसे। तो दूसरी साइड से पकते हुए इसे टाइम हो गया है, तो चलिए टर्न कर लेते हैं। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी अच्छे से पक गया है, लेकिन अभी हम इसे और पकाएंगे। तो चलिए अब इसे फिर से टर्न कर लेते हैं और दोनों साइड से इसे अच्छे से पकाएंगे। इसे दबा लें थोड़ा सा ताकि अच्छे से ये सिक जाए। तो अब ये चीला दोनों तरफ से अच्छे से पक गया है, ये देखिए। तो चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है और अब बाकी बचे चीले भी मैं ऐसे ही बना लूँगी। तो ये हमारा दूसरा चीला भी रेडी है। तो चलिए इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और आइए इसे सर्व करते हैं। तो ये देखिए हमारी मक्की के आटे, मूली और मेथी का नाश्ता बनकर एकदम तैयार है। आप चाहें तो इसे कर्ड के साथ यानी दही के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर मिर्ची के अचार के साथ भी इसे खा सकते हैं। दोनों के साथ ये बहुत टेस्टी लगेगा। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं हम हमारी अगली वीडियो में। तब तक stay safe, stay healthy and thanks for watching my video. Bye bye.